नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बिहार में सुशासनी छवि का दावा करने वाले नीतीश कुमार ने मेवालाल चौधरी से इस्तीफा तो ले लिया, लेकिन क्या उनकी रणनीति करप्शन से कोई समझौता नहीं वाली रहेगी? हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि nitish cabinet के चौदह मंत्रियों में से आठ मंत्री ऐसे हैं जो आपराधिक मामलों में से निकलकर बाहर आए हैं। वहीं अभी छह मंत्री ऐसे हैं जिन पर आपराधिक मामलों में मुकदमा दर्ज है। ऐसे में ये सवाल उठ रहा है कि क्या ये सभी मंत्री इस्तीफा देंगे और क्या तेजस्वी यादव फिर से भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाकर इन छह मंत्रियों से इस्तीफे की डिमांड करेंगे? क्या तेजस्वी यादव एक बार फिर से प्रेशराइज करेंगे और क्या नीतीश कुमार अपनी नीतियों को प्रबलता से बताएंगे? एक बार फिर से अपने इन मंत्रियों से इस्तीफा लेकर ये साबित करेंगे कि बिहार में करप्शन से कोई समझौता नहीं। बिहार में नीतीश सरकार की शपथ ग्रहण के साथ ही भ्रष्टाचार एक बड़ा मुद्दा बनकर उभरा है। इसको लेकर जहां डॉक्टर मेवालाल चौधरी को शिक्षा मंत्री के पद से इस्तीफा देना पड़ा, वहीं अब तेजस्वी यादव से भी नैतिकता के आधार पर नेता प्रतिपक्ष छोड़ने की मांग जोर पकड़ रही है। इसी क्रम में एक और खुलासा हुआ है जो बिहार के इस नई सरकार के लिए मुसीबत खड़ी कर सकता है। दरअसल एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स यानी कि एडीआर और इलेक्शन वॉच की स्टडी में nitish cabinet की चौदह मंत्रियों में से आठ यानी कि सत्तावन प्रतिशत के खिलाफ आपराधिक मामले निकल कर आए हैं। वहीं छह यानी कि तैंतालीस प्रतिशत के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। आपराधिक मामलों वाले आठ मंत्रियों में से बीजेपी के चार और जेडीयू के दो हैं और हम और वीआईपी के एक एक शामिल हैं। हालांकि मेवालाल चौधरी को मंत्रिमंडल में शामिल करते ही हंगामा शुरू हो गया और उनसे इस्तीफा लेना पड़ा। आपको बता दें कि दो हज़ार सत्रह में मेवालाल चौधरी के खिलाफ एफआईआर दर्ज होने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनसे मिलने से भी इनकार कर दिया था। इसके बाद सुशील कुमार मोदी ने लगातार इस मुद्दे को उठाया था और मेवालाल की गिरफ्तारी की मांग की गई थी, लेकिन उन्हें नीतीश सरकार में मंत्री बनाए जाने को लेकर हर कोई हैरान था। आपको बता दें कि मेवालाल चौधरी का नाम बीएयू भर्ती घोटाले में सामने आया था और राजभवन के आदेश से उनके खिलाफ एक सौ इकसठ सहायक प्रोफेसर और, और कनिष्ठ वैज्ञानिकों की नियुक्ति के मामले में एक प्राथमिकी दर्ज की गई थी। आपको बता दें कि बारह करोड़ इकतीस लाख की घोषित संपत्ति के साथ चौधरी सबसे अमीर मंत्री थे। वहीं चौदह मंत्रियों की औसत संपत्ति तीन करोड़ तिरानवे लाख रुपए है। मेवालाल चौधरी ने अपने शपथ पत्र में आईपीसी के तहत एक आपराधिक मामला और चार गंभीर मामले घोषित किए। पशुपालन और मत्स्य पालन मंत्री मुकेश सहनी ने पांच आपराधिक मामलों और गंभीर प्रकृति के तीन मामलों की घोषणा की है। बीजेपी के जीवेश कुमार ने भी पांच आपराधिक मामलों और गंभीर प्रकृति के चार मामलों की घोषणा की। वहीं पांच अन्य हैं जिनके खिलाफ अलग अलग प्रकृति में आपराधिक मामले दर्ज हैं। तो मेवालाल चौधरी को लेकर बिहार की सियासत गरमाई, नीतीश कुमार को लेकर काफी सवाल उठने लगे। तेजस्वी यादव ने सबसे बड़ा मुद्दा उठाया और आखिरकार नीतीश कुमार को मेवालाल चौधरी से इस्तीफा लेना पड़ा। लेकिन उसके बाद एक और सवाल बिहार की सियासत में, सवाल ये कि जो छह मंत्री जिन पर गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं, क्या उनसे नीतीश कुमार इस्तीफा लेंगे? क्या उनके लिए तेजस्वी यादव नीतीश कुमार को प्रेशराइज करेंगे और फिर से तेजस्वी यादव उनके इस्तीफे की डिमांड करेंगे? देखना होगा कि बिहार की राजनीति में नए रंग क्या देखने को मिलेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation। नमस्कार।